वचनामरत क्रमांक 10 द्वादशानू प्रेक्षा द्वादश ये बार अनू प्रेक्षा ये भावना पार भावना कहो अथवा द्वादशानू प्रेक्षा कहो एक अच्छे बार भावनानू चिंतवन करमू केमके एव वेराग्यनी माता छे वस्तुनू वास्त्विक सुरू बतावनार छे जगत्मों रहिला चेतन जड़पदार थो तेनी वास्त्विकता बतावनार आबार भावनाओ छे तिर्थंकर मगवान पन जयरे संसार त्याक करे लेके घर छोड़ीने रिक्षा ले ते वक्ते ते पन आर बार भावनाओने भावे छे ते मानी अनित्य अशरण अने संसार भावनाओं स्वरूप अत्रे गुजराती माँ परंकृपालोदे वर्णवे छे मुड़ तो रत्नकरण श्रावकाचार माँ श्री समंत भध्राचारिये यनू मुड़ वर्णन करे लेके मुड़ करता रत्नकरण श्रावकाचार ना श्री समंत भध्राचारिये पच्छी तेनी टीका पंडीत स्री सदास सुखदास जिये करे ली अने तेना एज रत्नकरन शावका चाननी कृपाल देव अतरे गुजराती मां त्रण भावनावनों विस्तार लखे छे इनों गुजराती अनुवाद करे छे तेमा कृपाल दे लखे छे आत्माने परम हितकारी एवी द्वाजशानु प्रेक्षा एले वेराग्यादी भाव भावीत बार चिंतवन आओनु सरूप चिंतवन करूं छुन आत्माने परम हितकारी परम हितले उतक्रस्थ कल्यान कारी एवी या द्वाजशानु प्रेक्षा एटले बार भावनाओ जे वेराग्यादी भाव भावित एले वेराग्यादी भावो थी भरेली छे एवी बार चिंतवन आओनु इतले बार भावनाओनु स्वरूप अत्रे चिंतवन करूं छुन ते समन्दी विचार करूं छुन पहली अनित्य अशराण पहली अनित्य भावना विजी अशर्ण भावना त्रीजी स्वंसार भावना चोथी एकत्व भावना पांच मी अन्यत्व भावना चत्थी असुची भावना साथ मी आस्त्रो भावना, आठ मी संबर भावना, नौ मी दिर्जरा भावना, दस मी लोक भावना, अग्यार मी बोधी दुर्लब भावना, अने बार मी धर्म भावना ए बार चिन्तवनाओना प्रथम नाम कयां, एना स्वभावनू भगवान, तिर्थंकरपन, चिन्तवन करी, संसार, देह, भोगती, विरक्त थया छे आज चिन्तवनाओ वेरागीनी माता छे, के ए बार भावनाओनों सभाव सुं, तेनू सुरुप सुं, ते भगवान, तिर्थंकरपन, जे भावनाओनों चिन्तन करी, संसार, देह, अने भोगती, विरक्त थया छे संसार भावना, के आज संसार नू भहंकर सुरूप, अने देह नू सुरूप असुची भावना, अने भोग, पांच इन्ना विश्यो, तेनू सुरूप जानी, अने तेना थी ए भगवन तो पन विरक्त थया छे एने त्याग्यां छे, केम के आज चिन्तमना वो वेराग्यनी माता छे, जे माता बालकने जन्मा पे, तेम अबार भावनाओ वेराग्यने जन्मा पे छे वी राग, राग ज्याज्या आपनों छे, तेन ती पाचो वाले, वेराग्य भावलावे, समस्त जीवोनु हित करवावाडी छे अबार भावनाओ समस्त जीवोनु हित करवावाली छे, अनेक दुखोती व्याप्त संसारी जीवोने आज चिन्तमनाओ बहुत्तम शरण छे अनेक दुखोती व्याप्त संसारी जीवोने आज चिन्तमनाओ इले आज भावनाओ बहुत्तम शरण छे इले के इमने रक्षा करना री छे, इमने आज संसार ना दुखोती बचावनारी छे, शरण अपनारी छे दुखरूप अगनी थी तपताय मान थेला जीवोने शीतल, पद्मा, वन्नी, बद्धिमा, निवास समान छे अब अधि बार भावनाओ नों मात्में बतावे क्या भावनाओ के वी, तो के दुखरूप अगनी थी तपताय मान चौद राजलोप त्रिवीद तापागनी थी प्रजुलिच छे, निगतना सर्व जीवो आधी व्याधी ने उपाधी थी दुखी छे इवा जीवोने पन शीतर पद्मा वननी मद्यमा निवास समान पद्मा वन ये कमल ज्या अत्यन्त होए इवा कमल वननी मद्यमा ज्याने निवास होए तो सर्वत्र शीतरता व्यापे किमके विशेश जड़ होए तियां कमल उगी निकले तो तियां किली शीतरता होई ठंडक होई तेम के जे बले रे अखो लोग त्रिवित आपती बढ़तों छे चताप मना बार भावनाओ भावे तो एपन कमल वन नी जाने मद्यमा निवास करतो है ये वी शीतरता व्यापे दुखरूप अगनीती तपताइमान थेला जीवों ने शीतर पद्मा वननी मद्यमा निवास हमान छे अभावनाओ परमार्त मार्ग देखार नारी छे आत्म कल्यान नो मार्ग बतावनारी छे किमके वेरागी उत्पन्थ है आप अची जेने स्वंसार त्यागनी भावना जागे अने साचो मार्ग मुक्ष मार्ग प्राप्त करवानी जिगनासा थाए क्यारे विरक्त भावावे तो इले साचो परमार्त मार्ग देखाड नारी इले वैरागे भावना जो उत्पन थाए तो इने साचा आत्मक अल्यान नो मार्ग मड़ी आवे तत्वनो निर्णे कराव नारी ज़े जड़ ने चेतन मुख्यत वे बे तत्वनो आखो विश्व बनेलू छे तो ए जड़ चेतन रूप तत्वनो निर्णे कराव नारी केमके वैरागे भाव आवे त्यार पछी बुद्धी निर्मल थाई छे अने निर्मल बुद्धी ए जड़ चेतन ना तत्वनो यथार्थ सही विवेक करी शके यदे बुद्धी सवड़ी होय यले यहनो निर्णे पन सवड़ होय यले आ बार भावना हो उतत्वनो निर्णे कराव नारी छे सम्यक्त्व उत्तपं कराव नारी छे थे धिए वैराग क्या लई जाए आत्मानी शध्धा करावे यहन आत्मा earnedभाव करावे केम के त्याग विराग न चितमा धाय न तेने गना इले जने विराग अप्षमावे ए सम्यक दर्षन प्राप्तिनी योगिता आवी गे इले आ बार भावनाव तो सम्यक तो अत्पन करना री छे इले तत्वार शद्धानम सम्यक दर्शनम साथ तत्व वगेरे तत्वोनी नुँ इतार शद्धान करावना पणा भार भावनाओ छे अशुब ध्याननो नाश करनारी छे शुब ध्यानमा लई जये अशुब ध्याननो नाश करनारी छे द्वादस चिंतवना सवान आ जीवनु हित करनार भीजू कहीं न थी अब भार भावनाओ जे आत्मानो कल्यान करी शके तेना जिवू आ जगत्मा हित करनार आत्मानो कोई भीजू न थी द्वादस चिंतवना समान आ जीवनु हित करनार भीजू कहीं न थी बार अंगनो रहस्य छे बार अंग पेलो आचारंग भी सुईगडांग ठानांग समवयांग भगवती वगेरे जे भगवान तिर्थंकरोई बार अंग उपदेश्या तेनु रहस्य आ जे एमके छे के बार अंग भणीने पन सू लावू छे अने बैराग्य वगर आत्मा नी ओर्खान ठाए नी इतले विरक्त भाव आ भावनाव लावे उपदेश बोध परणम आवे त्यारे सिद्धान बोध परणमे इतले के छे आ बार अंगनो आ रहस्य छे किमके बार भावनाव जीवनो परणम्या वगर येने आत्मा भाव टकी न सके बार अंगनो रहस्य छे इतला माटे आ बार चिंतवनाव माथी भाव सहीत हवे अनित्यन प्रेक्षान चिंतवन करिये छे इतला माटे बार अंगनो रहस्य होवा थी कृपाल दोके अवे आ बार भावनाव माथी भाव सहीत प्रथम अनित्य अनुप्रेक्षान चिंतवन करिये छे इतले अनित्य भावना भाविये छे अनित्य अनुप्रेक्षा अनित्य इतले नित्य नहीं अशाश्वत जे अमो काड़ पछी अवश्य नास पाम्मानुचे कायम जे कोई काड़े रही शके ने ते अनित्य केवाज तेम आत्मा चे इतने काल रहे वो पदार चे माटे ने नित्य पदार क्यों आत्मा सभावे नित्य परियाय नित्य परियाय एक समय मात्र आत्मा निवस्था पाण स्वस्रूपे जोईये तो शुद्ध सरुपे जो ये तो शाश्वत नित्य पर आज जगत्मा जे बदा पदार्तों देखा है ते तो बदा रूपी पदार्तों चे अने पुद्गल परमानुना इसकंद चे आ बदा पुद्गल एक परमानु तो रूपी होआ चे ता आँखे देखी शकातों ना थी केवल ना नी जोई शके तो आपने जे देखाये ते बदो पुद्गल नो सकंद अनन्त पुद्गल परमानु भिगा थाये ते आपने आँखे आवे चे देखाऊ मा इटले जे कई पन आपने देखा ये बदूज अनित्य एकपन पदार तेमोनो नित्य नहीं एवी अनित्य अनुप्रेक्षा येले जगतना सर्व द्रब्योना परियायो अनित्य छे ये आपने ध्यानमा लावा माटे यां खुब विस्तार्थी वणन करे छे अनित्य अनुप्रेक्षा अन्जली के जल जिवन घटतु है अपड़े जेम हत्मा पाणी लिधू है तो ये टीपे टीपे निचे पड़्याज करे ये थोड़ा वकत पजी बदूज नित्री जा तीपे टीपे पाण अंजली के जीवन्या जीवन गठतु है। जीवन एकले पाणी, जीवन एकले आप जीवन। एकले पाणी, जेंक्षणे-क्षणे घटे तें प्रतिक्षणे आपनो आईश्य पन घटी रहे हुंचे। मृत्यु तरफज अपने धकेलाई रहा छे अईश्य पूरु थे आ जीवन पूरु थे जशे जीवन पूरु था एना पहला आत्मानु हित करीलो एना माटे एक नानी पुर्षो के आप अदार्थोना सरूप विचारो के तमें जेने नित्य शाश्वत मानी बैठा छो एक कोई काड़े नहीं रहे तमारु शरीर नहीं रहे संपती न रहे बधूज विनाशी छे नाश्वन छे माटे शाश्वत वस्तुने प्राप्त करो के पछी कोई काड़े दुखा आवे ज नहीं अनित्य अनुप्रेक्षा देव मनिश्य तिरियंच ए समस्त जोच जोतामा पाणी ना बिन्दुनी पेठे अने जाकलना पुञ्यनी पेठे विनसी जाए छे देव मनिश्य के तिरियंच आब अधा जोच जोतामा पाणी ना बिन्दुनी पेठे पाणी नु बिन्दु अन्जली महात्मोय तो जेम टपके टपक करे अने जाकलना पुञ्यनी जाकलना बिन्दु जे पड़े ये आपने एक एक पास से मोती जेवा देखाए बदा पान पर होए पड़े ने अवानो तोड़ो घिलो रावे के तरता नीचे पड़ी जाये जाने जाकलना पुञ्यनी पेठे बिन्दु जाये छे जोच जोतामा विलेथी चल्या जाये छे बड़ी इलेथ देव आयू मनिश आयू के तिरिन चायो बधाज ख्षनिक नाश्वंत अने समय समय पाचा ए आईश्यो नाशज पामिर्या छे बड़ी आ बधा रिद्धी संपदा परिवार स्वप्न समान छे जेवी रिते सपनमा जोएल हो पाच्छू नती देखातों तेवी रिते विनाश पामेच है सपना मों एक वार जोई हो जाग्या तरे गई हो एक पाल देवे एटले बिखारी नों जरिश्टान तापिएं के बिखारी ये रात रे तो सपना मों राजा बनी गयो अने राज्य सुक भोगवे ने जई उंग उड़ी के तो बिखारी नो बिखारी इडले सपना मों जोएलों येम साचू नहीं ते वी रिते आपनू आप बधूंचे आजे देखाएचे ये पाँच पचास वर्स पचीश साचू नहीं अपड़ा बाप दादाओ के सजावालाओ के जे समंधियों के ओड़कीताओ के तला बदा गुजरी गया अपड़ी पचास साइट वर्स नी उमर में विचार करिये तो किवा आता येम बधाज गया अने आपड़े वे पाँच पचीश वर्ती अमोने अरदान होई येम जाने जन्म्याज नोता याने आपड़ा बादादा हता के नी खबर नी येवू जाने एकदम सप्न वत थे ग्यों जेवी रिते सप्नमा जोएलूं पाचूं नथी देखातूं तेवी रिते बद्धूं विनाश पामे छे आ जगतमा धान योवन जीवन परिवार समस्तक्षन भंगूर छे एने संसारी मित्या द्रश्टी जीव पोतानों सरुप पोतानों हित जाने छे आपड़ी केटली अगनान ता तेनों ख्याला पे क्या जगतमा धान पेशो भेगो करवा माटे आखू जीवन अरपन करीदे योवन ने दरेग जीव टकावाई छे के जुवानी मारी बनी रहतों सारुप अनगमे इतला अउश्यद खाय छतना पने टके नी ब्रदावस्ता आवेज केमके नाश्वन छे जीवन याईश्य एने पन टकावाई छे पन नती रहतों सुखना दाड़ा जतना बार नती लागती अने तरतेज मृत्यूनों समयाभी जाईच्छ साइट सित्तेर वर्स आपड़ा पूरा थवाव्या कई खवरत ने थी जीवन जाने पूरू थाईग्यों अवे तो आपड़े मृत्यूनी नजीक्छी है एम क्षान क्षान जता अननत काल भई गयो छता सिद्धी थाई नई छता कोरोनो कोरोरे ओ अजू बाजी हात्माच अजू जीव धारे तो करी शके पनाईश रूपी दोरी तुटी गई पजी काई न थी आत्माच पजी कई गती मजेने पड़ से त्या केवा संजोगों मल से काई खबर न थी ल्या जगत्मा धन योवन जीवन परिवार समस्त अक्षान भंगूर छे आतो के मारूं कुटू आ मारूं घार, आ मारा छोकरा, माता, पिता, सगा, वाला, काका, मामा, मारा और बीजा बदा पराया जरे आगला भंगों ही जा पड़ सगा आता आवतिव आवता बोमों पाचाए सगा थसे पना बोमों ए मानी बेठो के नहीं आ मारा सगा जाने के ये तो मने अवे कायम राक्षे यहा ती मने जवा नी दे पन बदा जोता जरे छे टगमक अने पते पतानों आईश्य पूरू थे चाले ओ जाए छे लिए जया जया आड़ने मो करे ओछे ते गनानी पुर्शो के आप बदून सुका मेना प्रते ममत भाव धारे तारू एमानू कहीं नहीं था पहला हा तू पड़ नहीं तू आवे तेरे पड़ तू नहीं नहीं या ती तू जेश तर एक लो जेश अतरो धन परिवार को अने नहीं निमित्ते करे लो मो, राग, आसकती, एका कार पणू एनने लिने बांदेला कर्म एतारी साथे आव से ले इना माटे जी अढ़ार पापस्तान को सेव्या एना फलतो आपड़े भोगवाना अने जे कहीं पन पापो करे ने भेगू करें ते बदू आई जिरे ये पजिया ना करे लगा पाप के, तो कि तुन सुकाम बिजाना जीवने दुखापी के इंसा परिकरी आरम परिकरी ने सुकाम सुकाम बिगू करी, तारी भूल छे माटे एज पापो ते बिजाने दुखापी ये निमित्ते एना पड़तो बोगवाज पड़ से पर वस्तु को साथे गई ना थे एम आ जगत्मा धान योवान जीवान परिवार समस्तक्षण भंगुर छे एने संसारी मिथ्याद्रश्टी जीव पोतानु शरुप पोतानु हित जाने छे बिभंगा एम्यृत्तुत कि अधे जुहूँ आन्य स्त्री फट्रा दी घन कुटुम महरूँ ऐमा जी मिथ्याद्रश्टी जीव पर ने से पोतानु मानें मानें केम के अमों पतानु हीत जाने के महरूं कुटुम छेन ये मारी रक्षा करसी विजा कौन मारे सवामे जोवाना ये भी जीवनी मान्यता पड़ी छे ज़र ये पुन्य उदेई नहीं होय तो छोक्रोपन सामोनी जोय सामो थाय उड़त अन्य पुण्य उदे होए तो कोई सगून होए तो पार को आवी ने सेवा करे पणा जीवने भी मानेता छे के महो वस क्या कुटुम महरूं ये महरूं हित कर से हित तो किटनूं कर से पणा आपड़ा महो जियां सुदी छे तियां सुदी अहित तो जरूर कर से किमके येना प्रतिया आपणी आशक्ती छे महरा पणानी ये ये ममत तो भाव जो अंतवक्ते रही गयो तो ये ज कुटुम आपणने माठी गतीमा लई जैसे ये ममत तो भाव येने आजी मिथ्याद रष्टी जीव कुटुमादी ने पोतानों सरूप माने येवा पोतानों हित जाने छे पोताना सरूप नी ओड़खान होए तो परने पोतानों सरूप केम माने कृपाल लेके जो महुतो सहजात्म सरूप छोँ ये म नानी पृष्णा उकदे से जो आवाद धर थाईकी होए तो पछी आज सरीर पन महारू नहीं तो पराया साव जुदा देखाए मारा के विर्थ होई शके जहां देह अपनी नहीं तहां न अपनो कोई घर संपती पर प्रगठ हैं पर हैं परिजन लोई आर घर संपती धन वगेर तो प्रतेख जुदा देखाए मारा के विर्थ होई शके देतो एक मेक एक शित्राव गाई समन्छे दू दने पाणी नी जे आत्माने ना प्रदेशोने आ सरीर ने तो आ सरीर पन परतानों जरे नहीं थे सके तो आमारा के विर्थ होई शके छता पन दर्शन मों के वो बढ़वां शे छता एनने अवुग रया करें नहीं आमारा आमारू कल्यान करसे मारू भलू करसे मैने सहाईकता आप से एवी जीवनी मुड मती शे एनों कारण शे दर्षनमो, मिध्यात्वे. हैने सदकुर्पना बोधे जहें मन्ता तेम्ते वास्त वीकता नो भाणावे छे हने सुरूप तरप लक्ष जाए छे पोताना सुरूप नी ओडखान होए यिले के पोताना सुरूपना भाण होए इनु घणान होए तो परने पोतानु सुरुप केम माने तो कृपाल के पोतानु सुरुप केम माने नज माने समस्ते इंद्रिय जनी सुख जे द्रश्टी गोचर दिखाएचे ते इंद्र धनुषना रंगनी पैठे जोद जोतामा नास तही जाएचे समस्त इंद्रिय जनीत सुख पांच इंद्रियों थी प्राप्तता जे सुख जे द्रश्टी गोचर देखाए आँखे देखाए ते इंद्र धनुष ना रंगनी पेठे जोत जोता मा नास थाई जाएछे इंद्र धनुष वर्शारी तुमा सबत रंगी के ट्नु लांबू सुन्दर देखाए तोड़ी वार मा नाश पांबी जाएछे ते इंद्र धनुष ना रंगनी पेठे जोत जोता मा ते इंद्रियों सुख नस्ट थाई जाएछे जुवानी मा एने इंद्रियों सुख भासे अने इवावई मा जतारे छे शक्ती हिन थाई जाएछे योवननुँ जोश संध्याकालनी लाली नी पेठे क्षाण क्षाण मा विनाश पामेछे योवननुँ जोश योवन अवस्ता मा रहली शक्ती संध्याकालनी लाली समाज संध्या वकत मा पड़े आका समाजू ये लाल लाल क्यों देखा है पड़े रेक इत्लिक बाद योवननुँ जोश संध्याकालनी लाली नी पेठे क्षाण क्षाण मा विनाश पामेछे इतला माटे आ महारूं गाम आ महारूं राज्य आ महारूं घर आ महारूं धान आ महारूं कुटुम एवा विकल्प करवा तेज महा मोहनो प्रभाव छे कि लागे छे कि बदा आपड़ा गया एज घर मा रेवा वाड़ा के भी आ महारा महारा करता तच्छता कई लेई नती जेश शक्या जुए छे पोतेपना वातने जाने छे बोले छे कि आ महारूं घर आ महारी दुकान आ महारूं धान महारूं कुटुम ये कोई काड़े भुत कालमा तमारा बाप दादाओ के सगाओने बनू पण ये थहू ना थी अने जे हैयाज मुकी ने चाला गया तो के जे तुँ एवा विखल्प करे ये महा मोहोनो प्रभाव छे महा मोहने लेने इवी भावना थाई छे पांच इनिजना विश्यो प्रतिया सकती छे तेनू कारण पन महा मोह छे इचारित्र मोह छे अने परपदार्त मोजी महरापडानी भावना छे इदर्शन मोह छे पतियात्म सरूप छे चतापरने पतानू माने ए मिथ्यात्त छे अगनान छे इदर्शन मोह छे पांच जिना विश्यों में इने सुक बुद्धी इने आनंद भासे ए महा मोहने कारणे मीठा लागे चे लिए ब्रम्चार जी एक आथा लखी चेना पर महा मोहती मीठा लागे जग जीवोने भोगो कल्पित कथा मोही जन जोडे कल्पित कथा मोही जन जोडे अपत्य वधारे रोगो अहो हो परमसृत उपकार भवीने सृत परमयाधार महा मोह दर्शन मोहने महा मोह कयो मिठ्यात्व सर्व कर्मनी जड़ चे मूल चे मिठ्यात्व चेदायों के बदा भागवा मांडे बदा समय समय बदा जी कर्मो नाश्पा मांडे पन बदी मिठ्यात्मने जयां सुधी पोशन मलया करे तेहां सुधी आखा जहाड ने सर्व कर्मों ने पोश्चर मालेचे बद सर्व 158 प्रकर्तियों जे बंदनी छे पूरो विस्तार करिये तो को 148 कहे अन्य आपड़े 67 कले जो तुकाव मा पतावे ये रूप जहाड जोरी ने ये ना मूडियां मा मिध्यात्व लखेंचे क्या जहाड नो मूड मिध्यात्व जे पजी आड़ा उपर वदी प्रकर्तियों एक सो ठावन वतावी तेकर भया वदी कर्म प्रकर्तियों नो मूड मिध्यात्व दर्शन मो ये ने महामो केऊ एले महामो थी मिठाल आगे जग जीवोने भोगो पन अने कल्पित कथा मोही जन जोड़े एवी कल्पित कथा हो जोड़े के जे अपत्य वधारे रोगो जेम रोग थेवने अपत्य खावा थी ते रोग वदे तेम एक तो महामो अंदर पड़ेलो छे तेमा वड़ी आ टीवी केवी मनोर कहानिया अरे असलील शाहित्य आ वड़ी आपड़ी अंदर नी जे मलीन वास्तनाओं चे ने वधारे उसके रेचे इटले कल्पित कथा बनावती आ मोहिजन जोड़े के जे वाँच्वाती अपथ्य नी समाने वधारे रोगो आ आत्माना रोगने वधारी देचे इले आ महारूं राज्य आ महारूं गाम आ महारूं घार आ महारूं धान आ महारूं कुटुम इवा विकल्प करवा तेज महा मोहनो प्रभाव छे जे जे पदार्थो हांकती जुवां मावे छे ते ते समास्त नाशपाम से जे कही भणतामारी आंके चड़े छे ते बधूझ नाशपाम से किमके बदो पुद्गल नो सकंद छे ये वस्तू ना थी द्रवेतो पुद्गल परमानू छे आतो बदी अनी परियाय छे परियाय तो समय समय विनसीज रही छे वर्तमान परियाय तो एक समय मातरच छे आपनने जे कहीं देखाये छे ते बिजा समय तो यहनू विजुरूप थेग्यों आपनने एकदम ख्याल ना थी आवतो लामे गाड़े यहनू परिणमान आपना ध्यानमा आवे पन बिजा समय आज यह देखाये बदानी वस्ता पलटाईगे एक समय मात्रज दरेक द्रविनी बर्तमान परियाए छे यहले परियानू केतलू क्षनीक पणू विजा समय पणे न थी तो आपनने जे जे पदार्तो आउंक ती जोवामा आवे ते ते समस्त पदार्तो नाश पाम से यहनी देखवा जानवा बाड़ी इंद्रियों छे ते पन अवश्य नाश पाम से आखे जे देखाये पदार्तो आश पाम से अने जे आँक वड़े आपड़े जे पदार्तो ने जोईये छे यह आँक पन पुद्गल परमाणू निज मनेली छे लेनों पन नाश थसे तेने मजिश्यनी आख होए तो यहने प्राण छूटता जेने बाड़ी नाखवा मावे न बाड़िये तो आँक सड़े पड़न सड़न पड़न ने विद्वन सणे तो पुद्गल नों सभाव छे ए नाश पामे कीडा पड़े अने सिछेवते नस्त था यहनी परेया बदलाईच जाए प्रती समय बदलाईच एम जे जो हमावे तेपदार्तो नाश पाम से अने देखवा जानवा वाड़ी इंद्रियो मन जानवा वाड़ू जे ए द्रव्य मन पण पुद्गल नुझ बनेलू छे ए पण नाश पाम से आँक पण नाश पाम से ते माटे आत्माना हित माटे जुतावडे उद्यम करो के तमे जेने महरू महरू मानों छो शरीर के कुटुमबादी के धनादी ने ए बद्धोज नाश पाम से माटे उतावडे शिग्र तमारा आत्माना कल्यान माटे उद्यम करो आतो बदू जवान पण ने जे नहीं जाए एवो तमारू जे नित्य शास्वत स्रूप छे एने जानवा शद्धवा अने एमा रमन करवा माटे नो शिग्र प्रयास करो जल्दी करो केमके आवतिकाले आपने यास्थित वश्चे के नहीं नक्की नहीं है रे शिग्र तारो शिग्र तारो नहीं रे आत्म तारो आत्म तारो शिग्र येने ओड़खो शिग्र येने ओड़खो सरवात्म मा समद्रस्ति द्यो आ वचनने रदये लखो सरवात्म मा समद्रस्ति द्यो आ वचनने रदये लखो बदी जात्म मा महराजी वी उग्रश्ति द्यो आ वचनने रदये लखो तो पछी उँँ कोने दुखापूं इवी दिते रागद्वेश शादी भावो तवाती आत्मा कर्म मंद्रन करे तो आ रागद्वेश्य आत्मानों सभाव न थी विभाव छे जेटलो विभाव मा आत्मा जये तो डंडाई छे पोतानु घर मुकी पारका घर जाए अर्था सभाव मुकी ने परपदार्तमा महरापनों कर्वों ए भाव चोरी छे पतानु न थी भाव ती तो पतानु मानियों पुद्गल पोई दिवस पतानु थाई नी घर मारू मारू करे तो थवानु न थी पन ए भाव जे कर्यों महरापनानों एक जे भाव चोरी छे तारू न थी चतां ते केम तारून गोद गोड़ां हिए गणानियों पुरस्ट के अनुए तारे दंड भुगोव पर से तारू चे तेने तारू मान परने पर्मान गोड़ा देम मों रेवुआ पड़े पन तारू नती ये परने तो परज़मान मूं परया घर मा रों छो स्वा घर मा केवीरिते आवू ए मने अमनों भान ना थी पर नानी प्रिश्केक आतारू घर ना थी तो मारो सभाव ना थी आतो सब्त दुर्गन मैं धातुनों बनेलू आ देहेची बनेलो ए मलमुत्रनी खान ते हूँ नहीं हुँ तो अनन्त गणान दर्सन सुख वीरिनो स्वामी यवो शाशवत आतमा चूँं। जर अमर अभिनाशी चूँं दिहा आतीत स्वरुप चूँं अने स्वैम जोती सुख धाम चूँं। हुँ कहीं जेवो तेवो न थी, हुँ तो सहज आत्म सरुप छो, शुद्ध आत्म सरुप, परमगुरु, पंच परमेश्ठी जेवो, एम आत्म भावना करता रागवेश्णों क्षय थाए, माटे किया जे कहीं पन पदार्तो परतिय तमने राग थाई छे, ए बदूज नाश पंच से केम के संसार नू सरुप जनित्य छे, एने तुन नित्य माने आज तारी के भूल छे, ये भूल आपनी निकड़े, एना वाटे जेम छे तेम जणावे छे, कोई एम न कहीं सके के एम ने बलेन क्यों आपणूं छे तो, एक इंपरायुत हवानूं छे, तो के तारु कोई तो जा लेन जा साथे यहां थी जाये तेरे, अने यहां पंच तारा पुन्य प्रवार तो भीजा केम ले जाये, मानों के आपने परी साजे, आपड़ा मान्या, आपने पापनों उदे आवयो, अने मोटन नक्सान आभी गया, ये लिए धन भीजा पास से चालियो गयो तो भी तमें तो तमारू मानता आता, ये केम गयो, खोटी आती है, ये मानने ताज खोटी आती है, कोई कोई नों न थी है, इस तरी पुतरा दिने पुताना मानी ये मोटी भ्रांती छे, ये तो बेनो स्वार्थ सचवाई छे, इतले एमने हम लागे के खरे खर आएक भीज पिता नमें साहक छिये, पन असल में तो बेने नो स्वार सदाई छे, जेमकि बाड़क होए, इने माता पिता पैसा आपे, जे मागे ते आपे, इले इने माता पिता सारा लागे, और पिता ने उंडे उंडे इवो भाव होए, कि आ पुत्र मोटो थसे, इले बदी मारी आजव से, जेम दर एक प्रकार्नी आशाओ इच्छाओ ने लेने आजीव जिवे चे, प्रुपार देगे, आ जगतवासी जीव, का तो आशा थी जीव और जनान थी जीव, संसारी जीव आशा ठी जीव, कि माने सुक मरसे, आपुत्र थी मरसे, पैसाती मरसे, कुटूम ती मर से धंती मर से आम कोई न कोई क्याई सुक बुद्धी करी लिदी छे इना आधारे चाल्य करे छे शुक थाय के नहीं थाय पड़े नी मानेता विप्रिच छे इतले कोई दिवस से सुखी ये पदार्त होती थाय जनी केंके पर पदार्तों छे पर आधीन सपनेउं सुखनाई एकले ते माटे आ देखवा जानवावाली इंद्रियों पनवश्य नास पाम से ते माटे आत्माना हित अर्थेज उतावडे उद्यम करो शिग्र उद्यम करो एमों धील मा करो जेम एक जहाज मा अनेक देशना ने अनेक जातीना मानसो भेगा थी बैसे छे पची किनारे जी नाना देश प्रति गमन करे छे जहाज मा अनेक जातीना मानसो भेगा थी बैसे छे पची किनारे जी नाना देश प्रति गमन करे छे तेम कुल रूप जहाज मा अनेक गती थी आवेला प्राणी भेगा थी वस्से छे एक कुल मा जे पुत्र पुत्री रूपे माता पिता रूपे केस्त्री रूपे ये विदा भेगा थे तो कोई क्या थी आवे और कोई कौन जाने कही गती मा थी जुदी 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 गत तुम सुं करेचे आथ तो कि मारा पती ने मढवा चुछू आगला वह ज्यां गया तिहां जेश्चू आई तेहनी साथे बढ़ी ने तो कि ये मेलो नवी कदिये संभवे मेलो ठामन ठाए एक क्या क्या ठान इतले स्थाने गया है कि तने खबर चे तो प्रतिक जीव कर्म ने आदी जे ये ना करमे क्या गयो अने तुम तारा करमे जेश्च ए मढवानों स्थान न थी विर्थे तने ये नहीं मढ़े आब अधी तारी मिथ्या मानेता चे ये ना तुम दुखी चे शाश्वत जे तारू सुद्ध सरूप चे सहजा आत्म सरूप ये परमात्मा सब्देवने प्राप्ठ है माचे येने तुम पति कर तो ये तने कदी नहीं छोड़े जो आ संसारिन सुख परणावी रंडावे पाच्छू तने रंडापो आव्यो अवे तो ये वार शब्दे भगवानों जे शाश्वत एक कोई कालेतारों व्योग नहीं था एना प्रत प्रिती राग प्रेम कर पजिए बात विस्तार्त एने समझावी समझी गई स्वती नहीं थाई अने भगवानी भक्ती मालीन थाई एम यहां के छे के तमे पिणा नाश्वन्त वस्तुव प्रत्य नों राग हवे मुखी दियो शाश्वत वताना सुद्ध सरू प्रत्य लक्ष करो अने आ वास्त्विक्ता छे जे कृपाल दे के हमें आ कहिये छे यह मच्छे एपदार्त मां एक अंश्पन बिजु नथी आ जे कहीं पन स्वरू परणविये छे ते यह मच्छे तमे पन तमे विचारी जो के बदू अनित्य नहीं होए तो तमे शाश्वत करी सक्या छो कोई नती करी छेक तमारा बाप दादाओ पूर्वे अनन्ता वही गया यह मच्छे कोई काई नती करी छेक बदा एक काल न मां पोते वही गया काल चक्रमा एई भटकता थेया पड़े कहीं अनित्य पदार्तों नित्य बनावी शक्या ना थे वड़ी पची आईश्य पुरू थे ए तेम कुलरूप जहाज माने गतिती आवेला प्राणी भेगाती वसे छे पची आईश्य पुरू थे पोत्पताना करमानुसार चारे गतिमा जही उत्पन थाए छे जे देह थी इस्त्री पुत्र मित्र भाई बगेरिनी साते समन मानी रागी थही रहो छे ते देह अगनी थी भस्मत से वड़ी माटी साते मरी जह से तथा जीव खासे तो विष्टा अने क्रुमी कुलेवर्थ कलेवर्थ से के आईश्य पुरू थे आतारा मानेला बदा सगावाला बदा पोत्पताना करमानुसार गतिमा चला जह से तारा नहीं रे आ देहे थी इस्तरी पुत्र मित्र भाई वगेरी नी साते जे समन्द मानी तुँ एना प्रते महो करीने रहो छे अने जाने अबे हुँ तो एमज रिश कायम उन कोई दिवस्तियां थी जवानों न थी अने आ सगावाला मारा बदा एमज रह से इवी तारी मान्यता छे ते थी तु बहुत दुखी थे शे अब योग थसे तु तो मानी बैठो के बास आपड़े अमज चालवानों अने आतों के जूदू थे यूँ ते वक्ते ताने घुनों आगात लाग से माटे पहला थी जे आम हरा छे जनी कर्मानु सार उनानु बंदे भेगा थे आचे आई शुकूरु थे बदा पोत्पोता नी गतियों माँ चाला जवाना हाम पहला थी अंतर थी काड़ी निर्मों ने पामिश शाष्वत सुक्षांती ने पामिश के ङूंतों कोई खाले मरत होंति कोई मरत्म न थी जगावाला पन मरता न थी ए uninterब्ली घटी बदली ने बिजदी घटी मों गया ये औरे मने शारा पुन्य करया हए तो तहम गवानिन टो व्त्तम गवान एमों रडवा अप एना बांदेला कर्मे भोगव से, पन तु एनी पासल सोक करीश, तो तारी गती बगडी जैसे, अर्थात, तु अशाता वेदनिय कर्मनों बंद करीश, फोकट माँ, ये तो एना कर्मे गयो, जे भोगवे, पन तु एनी पासल सुकाम सोक करे, पन नानी पर्शो के दरेग जीव रडेच है, ये एने न थी रडता, पता ना स्वार्थ ने रडेच, ये आता, तो आ मारू अब बदू काम करता आता, वे चालया गया, वे मारू कौन करसे, एने माठे रडेच, ये के एना माठे न थी रडता, जे गत्मों एम खाली के, नहीं गर्मा बैठो तो एज इस्त्री के बैठा बैठा तमारे गरम गरम फुलका जो यह चे यह जो काम कहीं करूं ना थी एज वड़े और जो कमावीन लावे तो बहुं मीठा लाए गरमा गरम आपे ले बदू स्वार्तनों संसार छे पन आत्मा साथे नी प्रितिज्यां हो होए त्यां पछिए बाहरनों न जुए जेमके सगाई साची श्रिष्टी मां छे सद्गुर्णी एक नभीजी तेना भक्तनी वाकी जूठी अने अब दी जूठी सगाई पन आत्मा अर्थी जीव होए मुमुक्षू होए तेना प्रते अना आत्मा प्रते प्रेम छे के और भेरागी छे तेना प्रते आवी स्वार्थ नी कामनाvordan होए सत्थन्ग भाव भक्ती अना मोजो यहने प्रते प्रेम आवे अत्मानों गुणो जोईने तो यह प्रती टके छे चे इनी स्वार्थ प्रेम छे इले यह साची सगाई थे नानी ना आश्रित नी बाकी इले प्रवुशी के अमें तो कृपाल देवनी जे भक्ति करे ते तो अमारा माथाना मुकुट छे एने जुईने तो प्रभू अमने तो पुझ्य भाव थाई छे येने जो इने अमने आन्दावे को हो धन्नी छे क्या आत्माने क्या भक्ति करे येने काले करता आ जन्म मन्ती मुकवान मुकाई जवान अवसर आवसे मुक्ती मेडवसे धन्नी छे ना आत्माने येले अना प्रते उत्तम अमने प्रेम आवे निस्वार्थ प्रेम भक्ति उत् प्रमाणे अनित्य भावनानों वर्णन घणू लाम्बू छे लेहिया अपड़े अटकिये छे यागलनों अपड़े हावतिक आले लेश